हेलो दोस्तों एस के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरे पास एक Intex का home theatre आया है रिपेयर होने के लिए, आप देख सकते हैं ये है। और इसका यहाँ पे आपको मॉडल नंबर मैं दिखा देना चाहता हूँ, ये है इसका I T four point one X V तीन सौ एक एफ एम। तो ये दोस्तों फोर पॉइंट वन है, चार स्पीकर इसमें लगते हैं और इसमें जो प्रॉब्लम है इसकी बेस नहीं बज रही है। और सेट बिल्कुल अभी नया है, कस्टमर ने खुद ही खोल के देखा था, उसकी समझ में नहीं आई तो वो मेरे पास ले आया। इसकी में प्रॉब्लम है कि इसका बेस जो है वो परफेक्टली वर्क नहीं कर रहा है। वर्क परफेक्ट छोड़ो, ये काम ही नहीं कर रहा। चलिए दोस्तों अभी चेक कराते हैं आपको। तो सबसे पहले हम सॉन्ग प्ले करते हैं कोई भी। ये देखिए सॉन्ग हमने प्ले कर दिया है यहाँ पे, अभी देख सकते हैं। ये देखिए चारों स्पीकर बज रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये बज रहा है, ये बज रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ से इसे हटा देता हूँ और यहाँ से आप देख सकते हैं ये आवाज़ फुल है, ठीक है ना। यहाँ देखिए, ये देख सकते हैं बेस का कुछ भी काम नहीं कर रहा है इसके अंदर। आप देखेंगे कि प्रॉब्लम क्या है, बेस की वजह से क्या क्या प्रॉब्लम आती है हम वो देखेंगे। चलिए दोस्तों पहले सेट को यहाँ से बंद करते हैं और यहाँ पे दोस्तों हमें सभी पेज इसके खोलने पड़ेंगे। तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक बने रहें, फॉल्ट कुछ भी हो सकता है, जो होगा आपके सामने होगा और रिपेयर करेंगे कम्प्लीटली। इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, जो नए टेक्नीशियन है उनके लिए भी और जो पुराने टेक्नीशियन है उनके लिए भी। तो चलिए दोस्तों यहाँ से इसके सभी पेज हम खोल लेते हैं। तो यहाँ से देखिए दोस्तों हमने इसके सभी पेज खोल लिए हैं। खोलने के बाद कुछ ये कंडीशन है, आप देख सकते हैं अभी सारा कुछ सेट नया है। थोड़ा सा देखिए, ये देख सकते हैं तीनों आईसी बिल्कुल न्यू है, आप देख सकते हैं। ये देखिए तीनों आईसी एकदम न्यू है, ठीक है। अब हमें ये देखना पड़ेगा कि दोस्तों बेस के सबवूफर के अंदर प्रॉब्लम है या हमारी आईसी के अंदर प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है कहाँ पे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ट्रांसफार्मर के कनेक्शन है और ये हमारे ऑक्स के कनेक्शन है, आप देख सकते हैं, और ये वॉल्यूम के कनेक्शन है और ये हमारे सबवूफर आउट है। यहाँ पे आप लिख देख सकते हैं लिखा हुआ है वफर। तो हम इसे यहाँ से सबसे पहले इस कनेक्टर को बाहर निकालते हैं। जब ऐसी कंडीशन बने तो सबसे पहले आप इस कनेक्टर पे कंटिन्यूटी चेक करनी है। तो जैसे हमने यहाँ पे मल्टीमीटर लिया और अब हम क्या करेंगे यहाँ पे दोस्तों इसकी कंटिन्यूटी से रीडिंग चेक करेंगे कितनी आ रही है। तो यहाँ पे अभी रीडिंग चेक करेंगे कि स्पीकर के जो ओम्स हैं वो सही आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों जो हमारी रीडिंग है वही सही नहीं आ रही। देखिए मीटर ओके है, लेकिन जो यहाँ पे रीडिंग है वही सही नहीं आ रही है। ये देखिए कुछ भी रीडिंग नहीं आ रही। तो इसका मतलब दोस्तों हमारी आईसी वगैरह ठीक हो सकती है। तो सबसे पहले हमने स्पीकर ही चेक करा और दोस्तों इसमें यही मुझे ऐसा लग रहा है कि स्पीकर के अंदर ही कोई ना कोई दिक्कत है, तो वो देखेंगे बाद में। दोस्तों सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसके ऊपर एक स्पीकर लगा करके हम ये देखेंगे कि ये परफेक्टली काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो यहाँ से हमने सेट को ऑन किया। ऑन करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे सबवूफर के लिए हम लाइन देंगे, मतलब कोई भी एक स्पीकर लेंगे इस तरह का, जैसे आप देख सकते हैं ये स्पीकर है, हम ले रहे हैं यहाँ पे ये वाला स्पीकर ले लिया हमने। अब यहाँ पे दोस्तों हम इसी पॉइंट पे, जहाँ पे ये पॉइंट दे रखा है इसका, हम यहाँ पे एक बार इसको लगा के देखते हैं। ये देखिए, इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, हमारा जो सर्किट है, बोर्ड है, वो बिल्कुल क्लियर है, उसमें दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो हमारे सर्किट बोर्ड में हम छेड़ा छाड़ी नहीं करेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपको दोस्तों यही चीज़ चेक करनी है कनेक्टर पे। अब चलिए दोस्तों इसे बोर्ड को यहाँ से हम एक तरफ करते हैं और इसका पहले हमें दोस्तों यहाँ से ट्रांसफार्मर खोलना पड़ेगा। इसका जो सबवूफर खोलने के लिए ट्रांसफार्मर खोलना पड़ेगा, तो यहाँ से इसे हम खोल लेते हैं। अभी देखेंगे दोस्तों इसके अंदर क्या प्रॉब्लम बनी होगी जिस वजह से ऐसी दिक्कत आई है। तो हमने ट्रांसफार्मर इसका खोल दिया है यहाँ पे, और जो सबवूफर है आप देख सकते हैं चारों पेच हमें अलग ही दिख गए हैं। तो हमारा यहाँ पे मशीन चल जा रही है तो खोल लेंगे, अन्यथा दोस्तों आपको क्या है यहाँ पे स्पीकर से, मतलब जो बड़ा पेचकस होता है उससे ही खोल लेना है स्पीकर को। इसमें जो होता है दोस्तों किसी में फोर ओम्स का होता है, किसी में एट ओम्स का होता है। तो कोशिश करें कि आप एट ओम्स का डालें, सबवूफर की लाइफ बनी रहेगी और आपका जो स्पीकर है जो बेस के लिए बना रखा है और ट्रेबल के लिए बना रखा है, छोटे वाले भी, वो उनकी आईसी कभी नहीं फूकेगी। तो देख सकते हैं चिपका हुआ है काफ़ी ज़्यादा टाइट, तो हमने देखिए बाहर निकाल दिया है। तो दोस्तों इसके कनेक्शन तो यहाँ पे हुए हुए हैं, देखिए सर दिखाइए, अंदर से दिखाइए, ये देख सकते हैं कनेक्शन ऑलरेडी वहाँ पे दोनों वायर के हो रहे हैं। तो जो प्रॉब्लम है दोस्तों सबवूफर के अंदर ही प्रॉब्लम है कुछ ना कुछ। तो अब हम क्या करेंगे, ये वायर को इनको खींचेंगे यहाँ से, यहाँ से वायर को खींच लेंगे थोड़ा सा। ये वायर नहीं खींच रहे आप देख सकते हैं, लेकिन पहले आप कनेक्शन देखिए सर, कनेक्शन दिखाइए। ये देख सकते हैं ये ब्लैक लगा हुआ है और यहाँ पे रेड लगा है, शायद आपको नहीं दिख पा रहा होगा, अब दिखेगा। ये देख सकते हैं कनेक्शन ऑलरेडी यहाँ पे है। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, जो सबवूफर है हमारा उसके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो यहाँ से इसको खोल लेते हैं। अब दोस्तों चेंज तो कर देंगे, कोई भी चेंज कर देगा, इसमें चेंज करने में कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम इसे रिपेयर करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों ये पहले भी ऑलरेडी रिपेयर है, अगर आप चाहते हैं तो चेंज कर भी सकते हैं, नहीं तो इसके आप दोस्तों वायर भी चेंज कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, चलिए मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आ जाते हैं। अभी मैं दोस्तों कैमरा सेट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ, क्योंकि हमें अब ये इस बफर पे ही काम करना है। आप देख सकते हैं इस बफर पे ही काम करना है। चलिए दोस्तों मैं कैमरा सेट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। अब दोस्तों जो यहाँ पे जो ये सबवूफर है ना, इसमें मैं बताऊंगा आपका प्रॉब्लम क्या है दोस्तों। इसे आपको फाड़ना तोड़ना नहीं है, सिंपली होता क्या है, देखिए दोस्तों हम घरों में home theatre चलाते हैं, साउंड सिस्टम चलाते हैं, तो आपका जो कॉपर होता है ना, ये आपके जो सिस्टम के अंदर कॉपर की जो वायर लगी होती है, ये काली पड़ जाने की वजह से इसका जो पॉलिश है वो ख़राब हो जाती है। सिर्फ पॉलिश पे चलता है, बाकी इसमें धागा रहता है।
तो इसमें से जो वायरिंग होती है ना, वो वायरिंग हमें दोबारा करनी पड़ती है। बारीक वायर वही रहने देते हैं। अभी देखिए कंटिन्यूटी दिखाता हूँ आपको। जो बारीक वायर है कोयल में से आए हुए हैं, उस पर कंटिन्यूटी आ जाती है। अभी यहाँ पे थोड़ा ग्लू लगा हुआ है, इसलिए दिक्कत कर रहा है। मतलब चेकिंग में नहीं आ रहा, पर लेकिन जो है ठीक आ रहा है। सात आठ ओम के आसपास आता है, लेकिन चला जाता है। तो दोस्तों, हमारी जो मेन प्रॉब्लम है वो स्पीकर के जो वायर होते हैं ना कोयल से लेकर कनेक्टर तक, मेन प्रॉब्लम उसके अंदर है। अब वो जो क्या करना होता है, उसमें हमें वो वाली वायर को चेंज करना होता है। अब ये मिलती कहाँ है? आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे, स्पीकर वाले की शॉप पे आसानी से मिल जाएगी। ये देखिए, अगर मैं इसमें सप्लाई दे रहा हूँ डायरेक्ट कॉयल पे तो चल रहा है। तो दोस्तों आपको इसमें नॉर्मल डोरी नहीं लगानी बिल्कुल भी, क्योंकि दोस्तों वो फ्लेक्सिबल नहीं होती है। और ये जो दोस्तों इसमें वायर होती है स्पीकर की खास वाली, इसमें फ्लेक्सिबल इसलिए होती है क्योंकि इसमें धागा प्लस वायर दोनों मिक्स होते हैं। और जो हमारे घरों में डोरी वगैरह यूज़ होती है उसमें दोनों नहीं होते, सिर्फ उसमें वायर यूज़ होता है। तो देखिए दोस्तों पुराना वायर हमने निकाल लिया, आप देख सकते हैं इस तरह के दो वायर लिए हैं बिल्कुल न्यू। और दोस्तों इनको अब अभी हम सोल्ड करेंगे इसके अंदर। पहले यहाँ पे इनकी सफाई कर रहे हैं। हमने दो वायर ले लिए हैं। वीडियो को थोड़ा सा जल्दी हमने इसलिए कर रखा है क्योंकि दोस्तों वायरिंग करना है इसमें और बाकी कुछ नहीं है। अब देखिए दोस्तों इस छोटे छोटे कामों के दुकानों पे दोस्तों सब वूफर चेंज करने का आपको सलाह दे देते हैं, ढाई सौ से तीन सौ रुपये ले लेते हैं। और वो मज़ा नहीं आ पाएगा क्योंकि जो ओरिजिनल में मज़ा आता बाकी वो सौ परसेंट ओरिजिनल मिलता है नहीं है। और ये सौ परसेंट ओरिजिनल है, सिर्फ इसमें आपको ये इस तरह से वायर चेंज करने हैं, होल के अंदर डाल देने हैं और नीचे कनेक्टर में दोस्तों सोल्डिंग करके आया आपको निकाल लेने हैं, जैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, ये हमने यहाँ से निकाल लिए। ठीक है, बहुत अच्छे से देख सकते हैं आप। और अब जो ये बारीक वाले वायर कोयल से आए हुए थे बारीक बारीक से, ये हमने वायर के ऊपर रख करके सोल्डर कर देना है। वायर के ऊपर रख करके सोल्डर कर देना है पहले यहाँ से सफाई करने के बाद, क्योंकि दोस्तों जब सफाई हो जाएगी वायर वे अलग ही चमक जाएंगे। दो काफ़ी ज़्यादा बारीक भी नहीं होते दोस्तों, ऐसे होते हैं इकतीस बत्तीस नंबर का वायर होता है तो काफ़ी अच्छा दिख जाता है, मतलब ठीक ठाक दिख जाता है कि हाँ ये वायर है और हमें इस पर सोल्डर करना है। बहुत से गलती क्या करते हैं मैकेनिक भाई, ये काम नहीं करते और वो दोस्तों चेंज करने की सलाह देते हैं सबवूफर को। तो ये दोस्तों आपको नहीं करना, क्योंकि ओरिजिनल सबवूफर में साउंड क्वालिटी अलग होती है। देख सकते हैं दोनों वायर हमने ऊपर रख दिए इस पर। अब इन वायरों पे हम सोल्डरिंग कर देंगे। इस तरह से वायर आ जाते हैं कॉयल के अंदर से, और आप ये बहुत बार अटैम्प्ट कर सकते हैं, जैसे आप ख़राब हो गया, एक डेढ़ साल बाद ख़राब हो गया फिर से, क्योंकि दोस्तों ये ख़राब तो होगा ना, कॉमनली प्रॉब्लम है, ये तो ख़राब हो गई, जब चलेगा तो ख़राब तो हो गई है।
अगर या तो पन्नी में पैक करके रखो home theatre को। अब देखिए दोस्तों कनेक्शन हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पे इस पर ग्लू गेरनी है। ग्लू से पहले आपको चेक करा के दिखा देता हूँ। डीसी दे रहा हूँ दो ढाई वोल्ट की। ये देखिए ये देखिए अप डाउन हो रहा है ना। अब देखिए उल्टे थे, ये सीधे कर दिए मैंने तो ये देखिए अब ऊपर जा रहा है। इसका मतलब सबवूफर हमारा ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ वायरिंग चेंज हुई है। अब इसमें हम दोस्तों काली जो इसकी ग्लू आती है इसी के लिए इस ग्लू को डाल देंगे। इससे हम मोबाइल का फोल्डर भी चिपकाते हैं तो मोबाइल फोल्डर आसानी से चिपक जाता है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये हमारी ग्लू गिर चुकी है और हमारा ये फाइनली ओके है सिस्टम। तो फिलहाल दोस्तों देख सकते हैं हमने वही स्पीकर रिपेयर कर दिया, मतलब वही वूफर रिपेयर कर दिया आपके सामने जो भी किया, ये वायर चेंज किए दोस्तों। ये वायर जो है ना हमारे ख़राब हो चुके थे। अब ये वायर जब ख़राब हो जाते हैं जब ये दिक्कत बनती है, हमने दोस्तों ये चेंज कर दिए। और अब दोस्तों हम यहाँ पे सब वूफर को लगा देते हैं। इधर हमारा प्लस है, इधर हमारा माइनस है, तो हम यहाँ पे इस तरह से कनेक्शन कर देते हैं जिस तरह से इसमें कनेक्शन पहले हो रहे थे। क्योंकि दोस्तों इसमें क्या है, प्लस माइनस का खास ध्यान रखना पड़ता है। अगर आप प्लस माइनस गलत तरीके से लगाते हो ना तो दिक्कत क्या आएगी, आपकी जो बेस है सिंगल बेस बजाओगे तो अच्छी बजेगी, जैसे ही आप सैटेलाइट के स्पीकर कनेक्ट करोगे उसके साथ में आपको मज़ा नहीं आएगा साउंड में। आप कहोगे कि सर, मतलब आप नहीं कहोगे वो चीज़, कस्टमर कहेगा कि सर वो साउंड इसमें आ ही नहीं रहा जो पहले आ रहा था, क्योंकि उसे आप नहीं चला रहे, उसे ग्राहक चला रहा था। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो आप समझ जाओगे कि साउंड में प्रॉब्लम है, लेकिन अगर आप दोस्तों काफ़ी दिन से काम कर रहे हैं लेकिन इस चीज़ पर आपने गौर नहीं दिया है तो दोस्तों नहीं समझ सकते आप। तो ये चीज़ मैं आपको नोट करा दे रहा हूँ दोस्तों, जब भी आप ये सबवूफर के तार वगैरह हटाया करो तो ये चीज़ याद रखा करो, प्लस पे प्लस और माइनस पे माइनस का खास ध्यान रखना है आपको। तो चलिए दोस्तों हमने यहाँ पे ये सारे जो हैं पेज के होल जो हैं सेट बिठा लिए हैं और इसके अभी दोस्तों ये इसके सारे पेज लगा लेना है। दोस्तों देखिए चेंज तो हर कोई कर देता है, चेंज करना कारीगरी नहीं है, हकीकत बात तो ये है, ठीक है ना। चेंज करना कारीगरी कारीगरी दोस्तों वो है जब आप उसे चीज़ को रिपेयर करो, ठीक है ना। रिपेयर करना में दोस्तों और चेंज करने में बहुत अंतर है। भाई चेंज तो है जो है ना ग्राहक भी कर सकता था, तो वो आपके पास क्यों लेकर आया? आपके पास इसलिए लेकर आया कि आप रिपेयर कर दो, लेकिन आप भी उसे चेंज करने की सलाह दे रहे हो तो दोस्तों आप मैकेनिक नहीं हो, आप तो फिर वो मतलब बस ये है कि झोला छाप वाला काम कर रहे हो, तो वो वाला काम मत करो भाई। ग्राहक का पैसा बचाओ, अपना भी बचाओ, ग्राहक से ओरिजिनल वाले चीज़ के अपने हाफ पैसे ले लो, बस इतना हो सकता है। तो दोस्तों ये है ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल होती है, फिर लोकल चीज़ डलने के बाद ताल पे नहीं आती है चीज़, मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको। इसलिए दोस्तों ओरिजिनल चीज़ पे ज़्यादा फोकस किया करो। हमने ओरिजिनल वूफर रिपेयर कर दिया। चलिए दोस्तों इसका भी ये कनेक्टर लगा देते हैं और इसे टेस्ट करते हैं। ये कनेक्टर लगाना है और ये चल जाएगा हमारा। तो बस इस तरह से दोस्तों रिपेयर करना होता है। अभी हमने कनेक्टर लगा दिया और यहाँ सेट को ऑन कर दिया और अब इसमें साउंड प्ले करते हैं। तो देखिए अब वॉल्यूम वगैरह बढ़ाते हैं इसकी।
ठीक है? तो हमने यहाँ पे इसकी जो लीड अभी लगाई नहीं है सही से, ये देखिए, ये लीड लग गई, ये देखिए, ये देख सकते हैं, ठीक है ना? ये देखिए, बेस आने लगी अब, पहले बेस नहीं आया। चलिए इसमें रख के दिखा देता हूँ आपको, ठीक है ना? इसमें रख के दिखा देता हूँ आपको परफेक्टली तरीके से। यहाँ पे हमने इसको इसके अंदर डाल दिया और ये हमने यहाँ पे रख दिया। तो चलिए अब दोस्तों बेस चेक चेक करा देता हूँ और आपको मिड भी चेक करा देता हूँ। ये देखिए बेस आ रही है एकदम परफेक्टली, ये देखिए, ठीक है ना, बढ़िया तरह चल रहा है। ये देखिए बेस भी आ रही है, देखिए खुद बाहर फेंक दे रहा है बेस के मारो, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। तो दोस्तों हमारा home theatre पूरा ओके हो चुका है भाई, ये इतनी छोटी सी कमी थी जिस वजह से ये प्रॉब्लम आई थी। दोस्तों हमने रिपेयर कर दिया। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दो, जो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दो। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।